नमस्कार मैं हूँ आपके साथ आस्था कौशिक मद्य प्रदेश के चुनावी समर में बीजेपी और कॉंग्रेस दोनों ही अपनी-अपनी मजबूती से दावेदारी सामने रख रही हैं लेकिन फैसला जनता को करना है दोनों ने अपने दाव चल दिये हैं दोनों के स्टार पचारक धुआधार तरीके से प्रचार कर रहे हैं लेकिन जनता के मन में क्या है और किसके वादो पर जनता यकीन करेगी ये तो वक्त बताएगा लेकिन सियासी वार पलट वार के बीच इ क्योंकि आप कह रहे हैं कि इस बार मजबूती से कॉंग्रेस आएगी यही दावा बीजेपी का भी है पिछली बार भी मार्जन कम रहा था मेरा मानना यह है कि कॉंग्रेस पार्टी को डेट सो प्लस सीटे मिलेंगी डेट सो प्लस आप जाएंगे चिंदवाड़ा एक ऐसी जगा है देश में जो कॉंग्रेस के कुछ गढ़ बचे हैं उनमें से एक है लगभक चार दशक का साथ कॉंग्रेस का आप लोगों का और जनता के साथ है इस बार बीजेपी ने अपने स्टार्ट प्रचारकों और केंद्रिय मंत्रियों की फोज उतार दी है और लक्षे है क कैसे कमलनाच जी को यहां पर घेर आ जाए चैगरी मंत्रियों में शाह हूं स्मृती इरानी हूं तमाम स्टार्ट प्रचारक पूर केंद्रिय मंत्री रविशंकर प्रसाध हूं तो कैसे इसका मुकाबला करेंगे क्या रणनीती कॉंग्रेस की मैं अनका स्वागत करता हूँ छिनवारा में आये शिनवारा मॉडल देखे शिनवारा का इकास मॉडल देखे आप भूलियेगा मद्र कमलनाच जी का शिनवारा के लोगों के साथ 42 साल पुराना परिवारिक संबंद्रह तो मैरा मनना यह है कि कोईब बड़ान नहीता आ पूर में भी इसकी चर्चा हुई है तो आज आप विस्तार से बताईए कि छिन्वाडा मॉडल है क्या और आपका कहना है सरकार बनी तो मध्य प्रदेश में और भी आगे देश में लागू करेंगे क्या है यह चिन्वाडा मॉडल जो चार दशक से उपर का आप लोगों का सा साल आगे हैं भारतिया जन्था पाटी से यहां रेमंड की फैक्टरी लगी हिंदुस्तान यूनिलिवर की फैक्टरी लगी आप यहां के सडके देखें सडकों का जाल बिछा हुआ है चिन्वाडा में मेरे सांसर बनने के बाद मैंने चिन्वाडा चालू की थी जिसकी आज एकटरी मेनरे राशी भारतिय में जन्था पाटी ने रोग दिया हमारा सूर सपस्पेंशियलिटी ह॔स्पिल मेंडिकल कॉलिज का बनना ठा उसकी राशी उन्होन का कम कर दी चौदा सो बेट का सूपर स्पेशालिटी हॉस्पिटल जो मध्य भारत में टॉप हॉस्पिटल हो था, उसकी राशी कट कर दी। चौदा सो बेट का हॉस्पिटल को कट करके 600 कर दिया। तो भाजपा ने हमेशा चिन्वाडा के लोगों के साथ सौतला वेवार किया है और जनता भाजपा को मूत और जवाब देगी कॉंग्रेस ने बहुत बड़ी घोशनाएं की हैं आपके मैनिफेस्टों में बहुत सारी ऐसी बाते हैं कि सिलिंडर की सबसीडी होगी बहुत सारी योजनाओं का आप जिकर कर रहे हैं लेकिन दूसरी तरफ बात यह है कि फंट्स नहीं है उसके लिए इंतजाम कहां से होगा अर नहीं कर दो नहीं है नहीं थिम्द्टरू को फंट्राइन को विए नहीं है है कि पंचन कीजिए बढ़ााइं मदाँका मलड़ा को तो जो जो वादे 15 नहीं रेता यह पर विश्वात करती है वो जानते हैं कि जब कमलाज जी कुछ कहते हैं वो करते हैं और वो वचन बंद हैं वचन निभाएंगे आपने वचनों की बात की लेकिन हम मध्यप्रदेश की पॉलिटिक्स में देख रहे हैं कि चुनावी मैदान में राम का भी खूब जिक्र हो रहा है सनातन का भी जिक्र हो रहा है हनुमान का भी जिक्र हो रहा है वो हमेशा धर्म को राजनितिक मंच पे लाते हैं, कॉंग्रेस कभी धर्म को राजनितिक मंच पे नहीं लाती है लेकिन कमलनाथ जी बाबा बागेश्वर के यहाँ पर भी गए आपने एक हनुमान प्रतिमा भी स्थापित करवाई है उसको भी हमने देखा यहां पर तो राम हनुमान तो दोनों तरफ से हो रहा है देखिए यह हमारी आस्ता है और चिनवाडा की जंता की बड़े दिनों से मांग थी कि यहां एक भागेश्वर धाम जी का कता हो और हमने तो एक साल पहले उनसे निवेदन किया था तो अब मैं क्या करूं अगर उनकी डेट चुनाव से थीक तीन-चार महीने पहले उनने डेट दी केंद्रे मंत्री सुनेती राम जाता हूं जो हनुमान मंदिर आप दिखके आए हैं यह 9 साल पहले जब कोई चुनाव नहीं थे 2014 में यह मंदिर की स्टापना हुई थे उस टेम कोई चुनाव नहीं थे उस टेम क्या हम कम हिंदू थे और अब हम जादा हिंदू हैं यह हमारी आस्ता की बात है केंद्री मंत्री स्मृति रानी भी चिंदवाड़ा आई और उन्होंने कहा कि जो पाटी या जो लोग राम सेतु के अस्तित्व को नहीं मान रहे थे आज वो राम मंदिर और राम की बात कर रहे हैं देखिए राम मंदिर की बात भारतिय चंता पाटी करती है उनकी जब पह प्रदेश में जनसभाख कर रहे हैं वो उत्तरप्रदेश के बफिलडोजर का बही जिखर कर रहे हैं डूबल इंजन की सरकार का भी जिकर कर रहे हैं और ये महिलाओं का भी बड़ा काट बीज़े-पी खेल रही है सक क्या काट कोंग्रिस केता से पास है लाडली लक्ष्मी योजना, लाडली बहना योजना, प्रधार मंत्री भी मंद से कह रहे हैं कि देखें अगर कॉंग्रेस आ गई तो ये योजनाओं का लाब मिलना आपको बंद हो जाएगा सबसे पहले तो कॉंग्रेस पार्टी नारी सम्मान योजना लाई थी, बीजेपी भोगला गई, घबरा गई, और उन्होंने हमारी योजना की नकल करके, कर्च पे पैसा उठाके, हमारे माताओं और वहनों को गुमरा करने की कोशिश की, परलोबन देने की कोशिश की, और मैं मैं आपके चैनल के माधियम से ये स्वश्ट कर देना चाहता हूं, जैसी हमारी सरकार आती है मद्विदेश में, हम नारी सम्मान योजना की तहत, हर माता, हर बहन को, हर महीने पंद्रा सव रुपे दिलवाएंगे, और गैस सिलिंडर पांच सव रुपे में दिलवाएंगे नकुल जी, आप एक युवा नेता हैं, और कमलनाच जी को लेकर, उनकी उम्र को लेकर भी बीजेपी एक मुद्दा बनाती है, तो इसका क्या जवाब है आपके पास, उनका कहना है कि वो बुज़ुर्ग हो गए हैं इखें, बीजेपी के पास कोई मुद्दा बाकी नहीं है, तो अंचन मुद्दे बना देते हैं लएक उवागे माध्यपरदेश को लेकर आपका विज़न क्या है, आप एक युबदा नेता है, उप युवायों की बात करते हैं, आप स्पोर्ट को बहुत प्रमोट करने की बात करते हैं, क्या वरिजन है तो क्योंकि मैं युवाँ हूँ, मैं युवाँ के बारे में भी सोचता हूँ. आपने ये भी घोशना की कि मद्य प्रदेश की माई पेल टीम बनवा देंगे? आपने युवाँ से सुझाव मांगा कि उनका नम बता देंगे? ये कमलनाथ जी के वचन पत्र में है. आपने एक और घोशना की, आपने तारीक बता दी कि कमलनाथ जी ही बनेंगे मुख्य मंत्री और किस डेट को वो शपत लेंगे? मैंने साथ तारीक का है, तीन तारीक को आपको स्थान और समय भी पता लग जाएगा. अच्छा, सनातन को लेकर कमलनाथ जी पर भाजपा सवाल खड़े करती है, उनकी हनुमान भक्ती पर भी सवाल उठाए जाते हैं. मैंने जैसा कि आपको अभी का, नौ साल पहले हमने हनुमान जी की मंदिर की स्थापना की थी. हम उच टेम भी हनुमान भक्ते, अब भी हनुमान भक्ते. कहा जा रहा है कि कॉंग्रेस के अंदर गुटबाजी है. दिगविजे सिंग और कमलनाच जी दोनों को लेकर कुछ वीडियोस भी वाइरल होते हैं, एक दूसरे के बयान को भी लेकर होते हैं, ऐसे में BJP चुटकी लेती है. और ये महौल बनाने की कोशिश के जाती है कि देखिए यहाँ पर कई चेहरे हैं, पार्टी में एकता नहीं है. मैं सबस्ट कर देना चाहता हूँ, एक ही चेहरा है और वो है कमलनाच जी का चेहरा, कमलनाच जी और दिख्विजे सिंग जी की दोस्ती बहुत परानी है, 35-40 साल परानी दोस्ती रही है उनकी. महिलाओं को लेकर जो बड़ा दाव है, उसमें Women's Reservation Bill को पास करवाया गया, उसकी बात अब देश में हो रही है, और स्टेट लेवल पर भी महिलाओं से जुड़ी भी बहुत सारी घोशनाय सरकार की चल रही है, इसका जवाब कॉंग्रेस कैसे देगी, क्योंकि मान के चल र वो अभी नहीं करा रहे, तो Women's Reservation एक मेरा मानना है, इलेक्शन गिमेक है, आइएंडिया जो गटबंधन बना है, NDA को टक्कर देने के लिए, बहुत सारी ऐसी पार्टियां हैं जिनके नेताओं ने सनातन को लेकर बयान दिये हैं, जिसकी देश में खुब चर्चा हुई औ उसकी आलोचना भी हुई, और Congress को घेरा गया कि अब क्या कारवाई होगी, ऐसे निताओं पर, ऐसे दलों पर, Congress Party ने तो कभी सनातन दन के बारे में कुछ निकाप, अगर इंडी अलाइंस के किसी मेंबर ने सनातन दन के बारे में बोला है, तो, और मैं यह स्पश कर देना च तो क्या यही वज़े है कि समाजवादी पर्टी के साथ सामंजस से नहीं बैठ पाया मध्यप्रदेश में? चुनावी मौसम में गटबंधन दल के साथ इस तरह का जेश्चर आपको लगता है सही संदेश जा रहा है इससे? दीखे, अगर कोई कॉंग्रेस पार्टी जोइन करना चाहता है, सब का स्वागत है और अगर गटबंधन की बात जहां तक रही, मुझे पूरा विश्वास है, अगर गटबंधन चुनाव के बात करना पड़े, तो समाजवादी कॉंग्रेस पार्टी का साथ देगी. मायवती भी मैदान में हैं, वो जनसभाएं कर रही हैं और घेर कॉंग्रेस को ही रही हैं, दलित विरोधी उन्होंने बता दिया, और MP का चुनाव जीतना है तो OBC, ST, SC, इसको अपने साथ रखना होगा? मध्यपदेश में हर वर कॉंग्रेस के साथ है. चलिए, बहुत-बहुत धन्यवाद नकुलनाज जी, हमें समय देने के लिए और धेर सारी शुपकामनाओं के साथ आगामी चुनाओं, बहुत-बहुत धन्यवाद. मुश्क्राइब.